नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा और आप देख रहे हैं आज की बड़ी खबर। और आज हम बात कर रहे हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने सीधे सीधे तौर पर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधते हुए कहा कि देश को कैसा प्रधानमंत्री चाहिए, बिजनेस करने वाला प्रधानमंत्री चाहिए या देश की तरक्की या देश के विकास के बारे में सोचने वाला प्रधानमंत्री चाहिए। जी हां, मैं अपने दर्शकों को यह बता दूं कि सीधे तौर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के शिक्षा को लेकर भी हाल ही में सवाल खड़े किए गए थे और अब ऐसे में देखा जा रहा है कि साल 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले तमाम विपक्षी पार्टियां एक साथ आती नजर आ रही हैं और तमाम विपक्षी पार्टियों ने 24 का प्लान तैयार कर लिया। लेकिन ताज्जुब की बात यह है कि विपक्ष 24 का प्लान तैयार कर रही है और बीजेपी ने दो तक का प्लान तैयार कर लिया, यानी कि कितने कदम बीजेपी आगे चल रही है इस बारे में विपक्ष को पता नहीं। हालांकि अपने दर्शकों को बता दें कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल का यह कहना है कि 24 के चुनाव से पहले देश की जनता को यह समझना सोचना पड़ेगा कि देश की बागडोर एक ऐसे नेता, एक ऐसे आ, मंत्री के हाथ में जानी चाहिए जो देश को संभाल सके, देश की जिम्मेदारियों को संभाल सके और देश का नेता पढ़ा लिखा होना चाहिए। और मैं यही सवाल अपने दर्शकों से कर लूंगा कि क्या वाकई देश के जो देश की बागडोर संभालते हैं प्रधानमंत्री, क्या उनका वाकई पढ़ा लिखा होना जरूरी है? और क्या वाकई शिक्षा सही मायने में अगर देखा जाए इतना जरूरी है कि बिना शिक्षा के आप कोई काम कर नहीं सकते? हालांकि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने सीधे तौर पर यह कहा है कि चुनाव से पहले एक बार फिर हम देख रहे हैं कि जाति धर्म जैसी राजनीति हो रही है, लेकिन विपक्ष इससे आगे बढ़ रहा है और विपक्ष जो है आने वाले समय में बीजेपी को जरूर टक्कर देगा। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।